अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, सब कैसे हैं? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन कढ़ाई, वो बहुत डिफरेंट स्टाइल में, ASNA स्टाइल में। तो बनाना शुरू करते हैं। चिकन कढ़ाई बनाने के लिए जो हमें चीज़ें चाहिए वो आप नोट डाउन कर लें। बहुत इजी है ये कढ़ाई बनाना। तो सबसे पहले स्पाइसेस में हमें चाहिए 1.5 tablespoon red chilli powder, 1 teaspoon black pepper powder, 1 teaspoon garam masala powder, 1 tablespoon chilli flake, 1 teaspoon हल्दी और नमक अपने हिसाब से ले लीजिएगा। 4 से 5 हमने ग्रीन चिलीज़ ली हैं, उन्हें कट कर लिया है। अदरक को भी कट कर लिया है। 2 टमाटर लिए हैं, उसे भी रफली चॉप कर लिया है। 1 टेबलस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट लिया है और 1 कप हमने दही लिया है। दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। तो 1 कप फ्राइड अनियंस लिए हैं, मतलब प्याज लिए, उनको फ्राई किया हुआ है, जो कि बहुत क्रिस्पी क्रिस्पी हो गए और बहुत मज़े के लगते हैं। 1 kg chicken लिया है। तो ये चीज़ें हैं, आप इनका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। सबसे पहले जो हमारा स्टेप है चिकन कढ़ाई बनाने का, वो मैरिनेशन का है। तो आप गौर से देखिएगा। चिकन हमने डाल दिया बॉल में, उसके बाद जितने भी स्पाइसेस थे वो हमने इसमें ऐड कर दिए हैं सारे। उसके बाद अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल दिया इसमें। उसके बाद इसमें हाफ़ जो है फ्राइड अनियन शामिल कर देंगे। फ्राई किए हुए प्याज जो है वो हम हाफ़ शामिल करेंगे और दही जो है वो हम इसमें सारा शामिल कर देंगे। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। लेमन आपको मैं दिखाना भूल गई थी, एक जो है इसमें बड़े लेमन का जूस ऐड कर देंगे। तो इसको मैरिनेट करने के लिए रख देंगे आधे घंटे के लिए। तो यहाँ पे कढ़ाई ले लेंगे और कढ़ाई में शामिल कर देंगे 1 कप घी। उसके साथ ही 1/4 टीस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट शामिल कर देंगे। इसी के साथ चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। बेल आइकन के बटन को लाजमी दबाइएगा ताकि हमारी रेसिपीज़ आपको मिल सकें। तो यहाँ पे जिंजर गार्लिक का जो पेस्ट है वो भुन चुका है। अब हम इसमें शामिल कर देंगे कटे हुए टमाटर। मीडियम टू लो फ्लेम पे हमने कुक करना है सारी चीज़ों को। तो टमाटरों को पकते हुए 3 से 4 मिनट हो चुके हैं। अब इसमें पानी शामिल कर देंगे 2 से 3 टेबलस्पून, ताकि टमाटर जले नहीं और बिल्कुल ये सॉफ्ट हो जाएं। तो 2 से 3 टेबलस्पून पानी शामिल करने के बाद हम इसे कवर करके तकरीबन 10 मिनट तक पकाएंगे। 10 मिनट के बाद टमाटर जो हैं वो बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं।
अब बारी आती है इसमें मैरिनेटेड chicken ऐड करने की। बहुत ही लाजवाब टेस्ट आता है इसकी, कच्चे की स्मेल ही इतनी मज़े की आ रही थी, और तो आप सोचें कि जब ये पक जाएगा तो कितना मज़े का लगेगा माशाल्लाह। तो मैरिनेटेड chicken हमने इसमें ऐड कर दिया है। अब हम इसे 1-2 मिनट तक पकाएंगे इसी तरह अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसी के साथ चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को दबाइए ताकि हमारी हर आने वाली रेसिपी आपको मिल सके। तो 3 से 4 मिनट गुजर चुके हैं। अब हम इसको कवर करके पकाएंगे तकरीबन 20 से 25 minute medium to low flame पे, जब तक कि गोश्त गल नहीं जाता। तो यहाँ पे जो हमारा chicken है माशाल्लाह से पक चुका है, मतलब नरम हो चुका है। अब बारी आती है इसकी भुनाई की। तो हल्के हाथों से आपने इसकी भुनाई करनी है, हिलाना है इसको ताकि जो chicken है वो टूटे नहीं। अब इसमें हम कटा हुआ जो अदरक था और हरी मिर्चें थीं वो हाफ हाफ शामिल कर देंगे। भुनाई में हम इसलिए ऐड कर रहे हैं ताकि उसका जो अरोमा है, टेस्ट है, वो chicken में आ जाए। तो बहुत ही लाजवाब, बहुत ही मज़े का लगता है। आप लाजमी ट्राई कीजिएगा इस chicken को, बहुत झटपट और मज़े का बनता है ये chicken. ये चिकन कढ़ाई बहुत ही मज़े की बनती है। अब इसमें बारी है फ्राइड अनियन ऐड करने की, जो बाकी बच गए थे हाफ हाफ हमने मैरिनेटेड chicken में ऐड कर दिए थे मैरिनेट करते हुए उसे, और हाफ हमने अब ऐड कर दिए हैं भुनाई के दौरान। तो 10 से 15 मिनट हम मज़ीद इसकी भुनाई करेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पे। तो आप इस झटपट रेसिपी को लाजमी ट्राई कीजिएगा। अब हम इसे कवर करके तकरीबन 2 मिनट के लिए मज़ीद पकाएंगे। तो माशाल्लाह से हमारी चिकन कढ़ाई तैयार है, झटपट हमारी शाही चिकन कढ़ाई। तो उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई है तो like share and subscribe my channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।